Hello everyone, welcome back to my channel आज आपके एक नया trick लेकिए हैं जिसका नाम है average देखिए इससे पहले मैं part 1 बना चुका हूँ मैं उसमें आपने काफी अच्छा response दिया है इसलिए मैं average का part 2 बना जा रहा हूँ देखिए बहुत ही अच्छा trick लेकिए हूँ आपके लिए जिससे आपका average जो है आप easily solve कर पाओगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का ही वीडियो तो चलिए दोस्तों आपके सामें देखिए और एक average question लेकिए हूँ देखिए ये average question बहुत ही important question देखिए बहुत दा पूछा गया है आप देख सकते हैं यहां पर क्या दिया है आप cricket player scores in his four innings 48 46 45 and 44 how many runs will he score in fifth inning to make the average of 50 मतलब fifth inning में वो कितना run बनाएगा जिससे average जो है वो 50 हो जाए तो ऐसा समय आप क्या करोगे देखिए confused हो जाओगे क्या करेंगे देखिए तो आप क्या करोगे देखिए ध्यान दोगे यहां पर यहां पर देखिए यहां पर 50 दिया हुआ है तो आपको देखिए 48 दिया हुआ है तो कितना प्लस करोगे जिससे यहां पर 50 आ जाएगा आप प्लस 2 करोगे यहाँ पर देखे 46 दिया है तो आप कितना plus करोगे जिससे यहाँ पर 50 आजाए तो देखे plus 4 करोगे यहाँ पर देखे 45 दिया है तो plus 5 करने पर यहाँ पर 50 आजाए clear हो गया है अब देखे यहाँ पर plus मैं यहाँ पर 6 करूँगा जिससे यहाँ पर 50 आजाएगा यह मैंने क्यों किया देखिए यहाँ पर plus और minus भी हो सकता है अगर यहाँ पर समझ लो 53 होता तब क्या करते देखिए आप लिखते minus 3 लिखते clear हो गए है तो यह plus minus आपको सीखना होगा अब देखिए क्या करेंगे देखिए ध्यान देखिए आप यहाँ पर 50 लिखोगे और जो भी आपने plus किया है देखिए plus 2 plus 4 plus 5 plus 6 यह आपने लिख लिख लिया आपने इन सब को plus कर दो आपका answer आजाएगा क्या करोगे देखिए 4 plus 2 कितना और 6 होता है और 6 plus 6 कितना होता है 12 होता है 12 प्लस 5 कितना होता है 17 होता है तो 50 प्लस 17 कितना हो जायागा 67 आपका आंसर हो गया तो इस तरह से ऐसे difficult चीज को आप easily solve कर सकते हो चलिए और दोस्ता आपके साम में देखिए और एक वह आपको बताना है तो में का average of 54 जिस से average जो है 54 हो जाए तो क्या करूंगा देखिए यह 54 मैं यहां पर लिक लिए तो सहमें क्या करूगा देखिए यह premiere 54 करना हो तो क्या करूंगा मैं यहां पर minus 4 करूंगा clear हो गया है अब देखिए यहाँ पर 48 है तो 48 को 54 करने होगा मुझे तो क्या करूँगा देखिए यहाँ पर मैं plus क्या करूँगा यहाँ पर मैं 6 plus करूँगा जिससे क्या हो जाएगा 54 हो जाएगा ठीके इसको मैं round कर लेता हूँ अब देखिए 45 दिया है तो 45 को मुझे 54 बनान है तो क्या करना पड़ेगा मुझे प्लस करना पड़ेगा मुझे 9 प्लस करना पड़ेगा जिससे क्या हो जाएगा 54 हो जाएगा क्लियर हो गया अब देखें यहां पर 50 दिया है तो 50 को मुझे 54 बनाना हो तो क्या करेंगे देखिए आप करोगे plus 4 करोगे clear हो गया अब देखिए जो भी आपने plus minus किया वो आप यहाँ पर लिख लीजिए तो minus 4 plus 6 plus 9 और यहाँ पर देखिए plus 4 अब देखोगे यहाँ पर minus plus क्या होगा यहाँ पर cancel हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर 54 है और plus 9 plus 6 आपका 15 हो गया इससे plus कर लीजिए तो यहाँ पर 9 और यहाँ पर 69 आपका answer हो गया 69 आपका right answer हो गया है तो ऐसे difficult sum को आप इस तरह से easily आप solve कर सकते हो चलिए और एक कुस्वा आखरी sum लेके हैं देखिए बहुत ही important sum में देखिए यहाँ पर लिखा है आप क्रिकेटर has completed 10 innings and his average is 21.5 runs how many runs must he make in next inning so as to raise his average is 24 21.5 average है अगर उस average से आपको 24 average बनाना है तो क्या करोगे कितने run आप बनाओगे वो आपको बताना है ध्यान देखिए आप क्या करोगे देखिए सब सब देखिए 24 यहाँ पर दिया हुआ है और 21.5 को आप माइनस कर लेजिए यहाँ पर point रखता हूँ यहाँ पर 0 माइनस करने जा रहा हुँ देखिए यह 4 यहाँ पर 3 हो जाएगा यहाँ पर 10 हो जाएगा तो 10 में से 5 गया तो यहाँ पर 5 हो गया 3 में से 1 गया तो यहाँ पर 2 हो गया आपका अब देखिए 24 प्लस 25 कर लेजिए तो 5 प्लस 4 कितना हो 9 और 2 प्लस 2 कितना हो 4 49 रन आपको बनाना है तो इस तरह से आप आंसर ऐसे निकाल सकते हैं ऐसे difficult question के लिए देखिए बहुत कुछ मैंने यहां पर सिखाने कोसिस किया अगर कोई छूट गया हो या कोई चीज कम हो गई इसके अंदर तो प्लीज कमिंक के बताएए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना भूले जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों के शेयर किजिए और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना साथ ही बैल आइकन दबाओ तो ध्यान रखना उसमें तीन